Hi everyone, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं आरती शर्मा। I hope आप लोग सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पे सेफ होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं Amazon beauty haul. और ये जो प्रोडक्ट्स है ना यार, मैं आपको सच्ची बताऊं, डेली लाइफ के लिए बहुत बहुत यूजफुल है। ये ना मैं काफ़ी टाइम से लेना चाहती थी बट किसी रीज़न से नहीं ले पा रही थी, तो अब मैंने ले लिया है। तो अगर आपको लगता है कि हाँ भाई इसमें से कोई जो भी प्रोडक्ट हो मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि यस ये आपके पास होना चाहिए, तो मैं इन सभी के बाय लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से चेक कर लेना और भाई उस लिंक से जाकर उस प्रोडक्ट को आप परचेज कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, लेकिन मेक श्योर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया हो और इस वीडियो को लाइक कर दिया हो। तो ये स्टार्ट करते हैं अपनी video. Let's get started with the first product. मैं आपको जो दिखाने वाली हूँ ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली उनके लिए जिन्हें makeup करना बहुत पसंद है। अब देखिए, makeup के लिए सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है बेस का सेट होना, और अगर आपके पास एक अच्छा beauty ब्लेंडर नहीं है, जैसे कि मेरे पास एक अच्छा beauty ब्लेंडर नहीं था, मैंने मार्केट से लिया था, वो इतने अच्छे से वर्क नहीं करता था जितना कि मैंने अब जो मंगवाया है ना वो करता है। ये है गब का beauty ब्लेंडर और इसको हाथ में ना लेते ही my God बहुत अच्छा सा फीलिंग आ रही है। एंड एक बात बताऊं, पहले वाला जो beauty ब्लेंडर था ना वो मुझे ऐसा लगता था कि मैंने फॉर्म पकड़ रखा है, बट इसको जब मैं टच करती हूँ एंड जब इसे मैं डैप करके अपने बेस को सेट करती हूँ ना, इस टाइम पर मैंने जो बेस लगाया वो इसी से सेट किया है। सो यस, जो मैं डैप करती हूँ ना तो मुझे फील होता है कि हाँ ये बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। तो आपके पास ऐसा beauty ब्लेंडर होना चाहिए। और अगर आप बिगनर हैं, आपको नहीं पता है कि भाई किस तरीके का beauty ब्लेंडर मुझे लेना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग डेज में ना हमें प्रॉब्लम आती है, हमें नहीं समझ आता है कि कौन सा प्रोडक्ट हमें लेना है makeup से रिलेटेड, कौन सा नहीं लेना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप एक बार इसे परचेज करके देखें, मंगा कर देखें और यूज करके देखें, आप भी इसके फैन हो जाएंगे। जैसे कि मैं सेकंड प्रोडक्ट दिखाने वाली हूँ, और सेकंड प्रोडक्ट जो है ना ये इतनी इंपॉर्टेंट है ना डेली लाइफ में, डेली रूटीन में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये एक केस की तरह दिख रहा है होगा, ठीक है। ये ना मैंने एक्चुअली अपनी जो मेरी जो जेठानी थी उनकी सिस्टर की शादी में मैं गई थी, तब मैंने उसके पास ही देखा था एंड मुझे ना बहुत बहुत ही यूजफुल लगा। तो मुझे लगा कि यार ये चीज मेरे पास भी होना चाहिए। ये एक्चुअली एक नेल केयर किट है, ओके, और इसमें नेल केयर के लिए, पेडिक्योर मैनिक्योर के लिए सारे टूल्स हैं। तीन तरीके के आपको नेल कटर मिल जाते हैं, एक छोटी सी सिजर मिल जाती है, यहाँ पर आप आईब्रोज भी बना सकते हैं, आपको ये ट्वीजर भी मिल जाएगा, सीजर भी मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आपको टूल्स मिल जाते हैं जिससे आप अपनी नेल्स की क्लीनिंग कर सकते हो और उसको शेप दे सकते हो। इवन आपको यहाँ पर ना एक और चीज़ मिल जाएगी जिससे हम ब्लैक हेड्स वगैरह रिमूव करते हैं। सो यस, ये चीज़ें हैं इस टूल में आपको मिल जाती है। मतलब एक पूरा का पूरा परफेक्ट किट है जिससे आप अपनी नेल्स की, पैरों के नेल्स की, हाथों की नेल्स की केयर कर सकते हो। मेरा छोटा बेटा है, आप लोगों को पता ही है, लड्डू जिसका नाम है, वो उसके ना नेल्स बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं, तो मुझे देखना पड़ता है कि यस उसके नेल्स कटे हैं कि नहीं। बट अगर मेरे पास ऐसी किट नहीं होगी तो मैं कहीं भी अपने नेल कटर को रख देती हूँ और उसके बाद मैं ढूंढती रहती हूँ, मैं बहुत पजल हो जाती हूँ। बट जब से ये टूल आया ना, मैं टाइमली उसके नेल्स कट कर देती हूँ और खुद को भी शांति लगती है कि हाँ भाई नेल्स उसके कट हैं, उसके नेल्स के बाद आपको मैं बताऊँ, मैं अपने फेस पे ना फाउंडेशन बहुत कम यूज़ करती हूँ, बहुत बहुत कम यूज़ करती हूँ। मैं यूज़ करती हूँ सीसी क्रीम। मेरे पास एक कमेंट भी आया था कि दी आप अपने फेस पर क्या यूज़ करते हो, प्लीज़ हमें बताओ। एक्चुअली मेरे पास ना बड़ा वाला ख़त्म होने वाला था तो मैंने छोटा वाला मंगा लिया क्योंकि वहाँ पे बड़ा वाला अवेलेबल नहीं था amazon पे। तो यस, मैंने ये छोटा वाला मंगवा लिया है। ये है लैक्मे का 9 to 5। ये सीसी क्रीम बहुत अच्छे से वर्क करता है और इसको लगाने के बाद ना फेस पे शाइन रहती है, ग्लो रहता है। सो यस, इसको लगाने के बाद मुझे फील नहीं होता कि मुझे फाउंडेशन यूज करना चाहिए। मेरी वीडियो बहुत अच्छी बनती है और आप लोगों के कमेंट्स भी बहुत अच्छे आते हैं। ओके, सो ये है सीसी क्रीम जो कि मैं अपनी डेली लाइफ में यूज़ करती हूँ वीडियो शूटिंग के लिए। अगर आपने अपने फेस पर, क्योंकि गर्मियों का टाइम है और इस टाइम पे इतना स्वेट होता है ना, इतना स्वेट होता है कि मतलब जो हमने बेस लगाया होता है वो रिमूव होने के फुल टू चांसेस होते हैं। तो ताकि आपका स्किन, आपका फेस ड्राई रहे तो आपको हमेशा सीसी क्रीम हो, फाउंडेशन हो, उसके बाद पाउडर ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। अब चाहे आप उसको कॉम्पैक्ट के रूप में अप्लाई करो, चाहे आप उसको लूज पाउडर के रूप में अप्लाई करो, बट अपने फेस पर आपको आफ्टर बेस ज़रूर पाउडर अप्लाई करना चाहिए। तो आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ फेस कैनेडा का ये कॉम्पैक्ट पाउडर। मैं आपको ओपन कितने अच्छे से इन्होंने पैक करके दिया है, इसमें बहुत अच्छे से सेफली रहता है। और इसके साथ आपको मिल जाता है, देखो ये है मिरर, मिरर भी मिल जाता है, यानी आप कहीं बाहर हैं तो आप इस मिरर की हेल्प से अपने फेस पे कॉम्पैक्ट अप्लाई कर सकते हो। ओके, और इसका कोड है NATURAL02 मेरे स्किन टोन के अकॉर्डिंग। सो यस, ये थी मेरी। दिखाने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी बात है जो बहुत इंपॉर्टेंट है शेयर करना चाहती हूँ कि देखो, पहले मैं क्या करती थी कि सिर्फ और सिर्फ अपने फेस पर क्रीम ही अप्लाई करती थी और काम खत्म।
बट ना जैसे जैसे मैंने यूट्यूब में कदम रखा और बहुत सारी चीज़ें मुझे पता लगी चली, तो मुझे ये भी पता चला कि यार जितना इम्पोर्टेंट हमारे फेस के लिए क्रीम होता है, उतना ही इम्पोर्टेंट हमारी स्किन की केयर के लिए सीरम भी होता है। आप क्रीम यूज़ करते हो it's good, आप टोनर यूज़ करते हो it's very good, but अगर आप सीरम यूज़ नहीं करते हो तो आपको आज से ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सीरम फेस के लिए वाकई में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वो काम करता है जो क्रीम और टोनर नहीं करता है। मैंने इससे पहले वाओ के विटामिन सी टोनर यूज़ किया है, उपटन वाला टोनर यूज़ किया है, हाइलोरॉनिक एसिड वाला टोनर भी यूज़ किया है, टोनर कह रही हूँ सीरम यूज़ किया है, एंड ऑल्सो मैंने ना विटामिन सी वाला बता दिया, हाँ ठीक है। तो ये वाले टोनर भी सॉरी सीरम यूज़ किए हैं, बहुत अच्छे से वर्क करते हैं नो डाउट। बट ना आजकल इतनी ऐड आ रही थी लॉरियल पेरिस का जो नया वाला सीरम आजकल आया हुआ है ना, मैंने सोचा यार इसको भी एक बार अप्लाई करके देखती हूँ, ट्राई करके देखती हूँ कैसा काम करता है, बताऊंगी आप लोगों को। तो ये मैंने भी मंगवाया लॉरियल पेरिस का ये सीरम, 1.5% हाइलुरोनिक एसिड सीरम है ये, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वाओ का मैंने पहले भी हाइलुरोनिक एसिड यूज किया था, यार वो गजब का काम करता है सच में। ये सीरम भी है, ठीक है। बट ना इसको अप्लाई करने के बाद ना मैं सच्ची में अपनी आपको बात बताऊँ ना, तो ये जितना इसको दिखाया गया है टीवी में कि बहुत मतलब ओ my God वाला काम करता है, इतना मुझे फील नहीं हुआ। इसको जब मैं लेती हूँ हाथ में तो मुझे ऐसा फील होता है जैसे मैंने पानी अपने फेस पे यूज़ किया है, ठीक है। I don't know why मुझे ऐसा फील हुआ है। सो बट ठीक है, काम ये करता है, स्लोली करता है, बट उतना इफेक्टिवली नहीं कर रहा है जितना मुझे ये लगा था। जितनी इसकी एड आ रही थी और जितना इसका भरमार हो रखी है यूट्यूब पे, उतना मुझे नहीं लगा। सो यस, ये है नेक्स्ट प्रोडक्ट। इसके बाद मैंने कुछ ज्वेलरीज भी ऑर्डर की थी, एक एक करके मैं पहला आपको दिखाती हूँ।
तो ये दिखा।
और मेरे पास जिस टाइम पर मैंने वो ड्रॉर वाली वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की थी ना, उसमें मैंने एक ज्वेलरी पहन रखी थी, मतलब एक Oxidised jwellery पहन रखी थी, और वो है ये वाली। इसके लिए काफ़ी कमेंट्स आए थे, आप लोगों ने बहुत बार मेरे से पूछा था कि दी ये वाली ज्वेलरी आपने कहाँ से ली है। पहली बात ये है Oxidised jwellery, और इसमें किसी भी मोती का और किसी भी तरीके की चेन का यूज़ नहीं किया गया है। धागा है, सिंपल वाला जो धागा होता है ना वो धागा है, साथ में है मोती, ठीक है। ये ना आप जैसे गर्मियों का टाइम है, आप इसको पहनते हो, आपको यहाँ पे रैशेज नहीं पड़ते हैं। अदरवाइज नॉर्मली जो सेट होते हैं, नेकलेस होते हैं, उसमें चेन होती है और वो जो कौन से सिल्क वाले जो थ्रेड का यूज़ किया जाता है ना, उससे ना यहाँ पे रैश से पड़ जाते हैं, ऐसा लगता है कट गया। बट इसको पहनने के बाद ना ऐसा फील नहीं होता है। बहुत लाइट वेट भी है ये, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है।
इसके साथ जो इयरिंग्स मिलते हैं वो है ये झुमकी टाइप के इयरिंग्स हैं और ये इयरिंग्स भी बहुत सुंदर लगते हैं इस वाली ज्वेलरी के साथ। सो ये एक ये मैंने मंगवाई है ऑक्सीडाइज ज्वेलरी। इन सभी के बाई लिंक आपको ज़रूर मिल जाएंगे, आप चेक कर लेना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज फिर आप बाद में पूछो कि दी ये वाली ज्वेलरी कहाँ से है, ये वाली ज्वेलरी कहाँ से है, तो प्लीज़ आप, मैं फिर से बता रही हूँ, आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। ओके, नेक्स्ट ज्वेलरी जो है मैं आपको दिखाती हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट ज्वेलरी है वो एक चोकर है और ये जो चोकर है ना, ये बिल्कुल आपके गले में सेट हो जाएगा आप इसको पहनते हो। क्योंकि मैंने जब इसको पहना था ना, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था ये ऐसा लुक, मतलब इसको पहनने के बाद ऐसा लुक दिखाई देगा, बट सीरियसली ये बहुत अच्छे से नेक पे सेट हो जाता है, बहुत शाइनेबल है। इसके साथ इसके जो इयरिंग्स हैं, ये देखिए, ये इयरिंग्स और ये चोकर, मतलब my God, आप ये अपने में ही पूरी एक नेकलेस ज्वेलरी है। इसके साथ आपको हैंगिंग लेने की ज़रूरत नहीं है, हैंगिंग ज्वेलरी लेने की ज़रूरत नहीं है, यही आप पहन लोगे, सफिशिएंट है, ठीक है। इसके बाद जो तीसरी ऑक्सीडाइज ज्वेलरी मैंने ऑर्डर की थी ना, मैंने ऑर्डर करते टाइम पर मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी अच्छी निकलेगी, लेकिन मैं सच्ची बता रही हूँ, बहुत अच्छी ज्वेलरी वो ये निकली है। ये देखिए, मैं आपको, look at this, wow, so beautiful. आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे गणपति जी बने हुए हैं और नेक पे लगने के बाद तो ओ my God, आप मतलब क्या कहूँ मैं, इसको पहनने के बाद मेरे पास तो कोई शब्द ही नहीं है। तो ये मैंने एक पूरा सेट मंगवाया है। ये है नेकलेस, चोकर, इसके साथ ये इयरिंग्स देखो, ये इयरिंग देखो, my God कितना बड़ा है और कितना अच्छा है यार, सच में बहुत अच्छा है। ये इसका इयरिंग है, प्लस में इसके साथ एक चीज़ और आई थी, हैंगिंग। ओके, मैं आपको दिखाती हूँ। साथ में मुझे इसके साथ मुझे मिला है ये हैंगिंग। ओके, मैं इसको सेपरेटली भी पहन सकती हूँ, अगर मैं चाहूँ तो इसको चोकर को अलग से पहन सकती हूँ और इसे भी अलग से पहन सकती हूँ। ये देखो कितना ब्यूटीफुल है, आप देख सकते हो, बहुत ब्यूटीफुल है ये, सच में बहुत अच्छा है। सो यस, ये थी कुछ ऑक्सीडाइज ज्वेलरी जो मैंने उस दिन आप लोगों को हल्की सी झलक दिखाई थी एंड मैंने कहा था कि मैं इससे रिलेटेड वीडियो ज़रूर लेके आऊँगी।
के बाद
नेक्स्ट प्रोडक्ट जो है वो है ये है स्विस beauty का bold matte liner, lip liner, ठीक है। लिप लाइनर आपको पता है, लिपस्टिक को अगर आप प्रॉपर शेप देना चाहते हैं, हाईलाइट करना चाहते हैं अपनी लिपस्टिक को, तो आपको लिप लाइनर का ज़रूर यूज़ करना चाहिए, क्योंकि लिप लाइनर का यूज़ करने के बाद ना लिपस्टिक की जो लुक होती है ना वो और अच्छी हो जाती है। ये 12 लिप लाइनर्स का आपको एक सेट मिल जाता है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस के साथ मिल जाता है। प्लस में ताकि ये प्रॉपर तरीके से सेफ रहे, एक बॉक्स भी मिल जाता है जिसमें ये अच्छे से सेफली रहते हैं।
हर तरीके के इसमें कलर हैं, डार्क कलर भी है और लाइट कलर भी है, रेड कलर है, चेरी कलर है, ब्राउन कलर है, मरून कलर है। मतलब जो नॉर्मली होने चाहिए वो सारे के सारे। मैं जब ब्यूटिशियन का कोर्स कर रही थी, डिप्लोमा कर रही थी, तो मेरे साथ उस इंस्टीट्यूट में एक दी थी, तो उन्होंने ना नेल आर्ट करना शुरू किया था। एंड मुझे याद है स्टैम्पर था, प्लेट थी जिसपे वो नेल पेंट डालती थी। सबको पता है आज के टाइम पर तो बहुत फेमस हो चुका है। मैंने फर्स्ट टाइम उनके पास देखा था, उस टाइम मुझे online shopping करनी बिल्कुल भी नहीं आती थी एंड मुझे पता भी नहीं था कि उसको कहाँ से लेना है, ठीक है। तो मेरे को ना तब से वो चीज़ लेनी थी, या मुझे ऐसा फील होता था यार ये बहुत महंगा होगा, मेरे बजट के बाहर होगा, बट आज मैंने ये मंगवा लिया है। मुझे बड़ी खुशी हो रही है आप लोगों को दिखाते हुए। बहुत सारी चीज़ें इसके साथ मिल गई हैं। तो ये एक सेट था नेल आर्ट का, ठीक है। इसको मैं एक एक करके दिखाती हूँ। ये 5 पेन्स डॉट का सेट, जिसकी हेल्प से आप नेल पे डॉट्स दे के डिज़ाइन दे सकते हो, ठीक है। बहुत ही आराम से यार, इससे बहुत अच्छे से पिक हो जाता है, बहुत अच्छे से डॉट्स बन जाते हैं। फिर उसके बाद मुझे रिसीव हुआ है ये प्लेट, जिसपे हर तरीके के डिज़ाइन है और इनके जो ब्रांड का नाम है वो है रॉयल कार्ट का, ठीक है। इसमें बहुत अच्छे डिज़ाइंस हैं, ठीक है। और साथ में मुझे जो मिला था स्टैम्पर, ट्रांसपेरेंट स्टैम्पर है, ये देखो इस पे ये सिलिकॉन का है, तो इससे इसको पिक कर लो और फिर आप अपने नेल्स पे कोई भी डिज़ाइन दे सकते हो। आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने जो डिज़ाइन दिया हुआ है ना, इसी नेल स्टैम्पर से दिया हुआ है। ओके, मुझे इसके साथ एक चीज़ और फ्री मिली है, और यार फ्री चीज़ तो हर किसी को पसंद है। तो ये मेरे को जो इसके साथ फ्री मिला है ना, वो एक और स्टैम्पर मिला है जो कि ये है। ओके, ये आगे से ये बड़े साइज का है एंड पीछे से छोटे साइज का है, और आप देख सकते हो यहाँ पीछे पे डिजाइन आ रखा है। तो यार ये भी ना बहुत अच्छे से, बल्कि ये इस वाले से भी अच्छे से वर्क करता है। साथ में इसके मिलता है ये क्लीन करने वाला, जिसकी हेल्प से आप एक्स्ट्रा जो नेल पेंट होती है उसको क्लीन कर सकते हैं। और इसकी हेल्प से आप जो नेल का डिज़ाइन है, जो भी आप डिज़ाइन अपनी नेल आर्ट नेल्स पे रखने वाले हैं वो डिज़ाइन। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये एक बेल्ट। अब आपको पता है कि मेरी साड़ी ड्रेपिंग का काम होता है एंड आजकल भाई फेमस हो चुका है साड़ी के साथ बेल्ट पहनने का, तो ये मैं काफ़ी टाइम से लेना चाहती थी। मैंने सोचा यार इस बार फाइनली मैं ऑर्डर कर देती हूँ और ये मैंने मंगवा लिया है। देखिए बहुत अच्छे से सेट हो जाता है यार। ये मैंने ना अभी हाँ पैंट स्टाइल साड़ी ड्रेपिंग की थी ना, उसमें मैंने इसको पहना था एंड बेल्ट को लगाने से पहले जो उसकी लुक थी और फिर बेल्ट लगाने के बाद जो उसकी लुक बनी ना, my God, मतलब बहुत अच्छी लुक आ रही थी। सो यस, आप ये बेल्ट भी ऑर्डर कर सकते हैं, बहुत सही प्राइस। जो लास्ट प्रोडक्ट है ना, ये तो यार मैं ऐसी चीज़ है जिसे काफ़ी टाइम से देख रही थी, ढूंढ रही थी। एक्चुअली मैंने ना रेवोल्यूशन का आई शेडो पैलेट लिया था, बहुत कॉस्टली पड़ा था मुझे, बट उसमें उतने कलर्स नहीं थे जितने कि मुझे चाहिए थे। लेकिन ये ना beauty ग्लेज का पैलेट है, ठीक है। ये एक बुक की तरह आपको दिख रहा होगा, बट ये बुक नहीं है, इसमें ना कलर्स मिल जाते हैं। ये प्रोटेक्टर है, ये देखिए इसमें येलो है, वाइट है। वाइट कलर ना बहुत बहुत रेयर होता है कि पैलेट में आपको मिल जाएगा, अदरवाइज नहीं मिलता है। वाइट कलर बहुत काम आता है, बेस के लिए काम आता है, कलर्स को हाईलाइट करने के काम आता है। इसमें आपको yellow colour, pink colour, light pink colour, dark colour और शिमरी कलर, शिमरी जो ग्लिटर कलर होते हैं ना, ग्लिटर कलर, ओके, ग्लिटर मुझे बहुत पसंद है, सच में बहुत पसंद है। और ये शिमर कलर हैं, ये भी बहुत अच्छे हैं, इसमें मिल जाते हैं। तो यस, पहला आपको बोर्ड इसका मिल जाता है। इसके बाद जो सेकंड बोर्ड मिलेगा उसमें आपको पर्पलिश कलर मिलेंगे, पर्पल कलर से रिलेटेड कलर्स मिल जाएंगे। ब्राउन चलो वो तो फर्स्ट में आ गया, और रेड कलर है, गाजरी कलर है, पिंक कलर है, ऑरेंज कलर है। बहुत अच्छी पैलेट है यार, अगर आप इस तरीके की कोई पैलेट ढूंढ रहे हैं ना तो ये आपके पास होनी चाहिए। लास्ट जो बोर्ड मिल जाता है इसमें ब्लू कलर मिल जाएगा, ग्रीन कलर मिल जाएगा, मेहंदी कलर है, लाइट ग्रीन कलर है, बट यस इसमें ना डार्क ग्रीन कलर नहीं मिलता है। ये एक थोड़ी सी कमी लगी मुझे कि इसमें डार्क ग्रीन कलर नहीं मिला मुझे, अदरवाइज ना इसमें देखो ग्लिटर कलर मिला है ना, ये सिल्वर वाला ग्लिटर मिल गया है, ये फिरोजी वाला ग्लिटर मिल गया है, डार्क मैट में ब्लू कलर मिला है। मैट कलर मुझे इतने ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं करते हैं जितने मुझे शिमर वाले और ग्लिटर अट्रैक्ट करते हैं। तो यस, ये जो बोर्ड पैलेट है ना, मतलब my God, हर तरीके के कलर इसमें मिल जाते हैं। तो यस, अगर आप एक चाह रहे हैं कि ऐसा पैलेट हो जिसमें हर तरीके के कलर हों तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। और एक बात बताऊं, एक और बहुत अच्छी बात है इसकी, रेवोल्यूशन का जो पैलेट है ना मेरे पास, जब मैं उसमें से कलर ब्रश की हेल्प से पिक करती हूँ ना तो वो ना डस्ट बहुत गिराता है। बट इसको जब मैंने यूज़ किया, आज का मैंने आई makeup इसी से किया है, मैंने इसको जब यूज़ किया ना इसमें से एक्स्ट्रा डस्ट नहीं निकला। तो ये चीज़ इसकी बहुत बहुत अच्छी लगी। सो यस, ये एक पैलेट है जिससे मुझे प्यार हो गया है। और I know कि अगर आप मंगवाते हैं तो आपको भी मायूसी नहीं होगी, खुशी ही होगी। सो यस, ये थे कुछ प्रोडक्ट्स जो मैंने amazon से मंगाए थे। आपको इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सा वाला प्रोडक्ट अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यार आपके कमेंट का मुझे हमेशा वेट रहता है, कमेंट कर दिया करो यार। सो यस, वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेक श्योर चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया हो। अभी तक के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ड्रिपिंग वीडियो के साथ। Till then bye.